पांत सो वर्षों का इंतजार संगर्ष और लाखों लोगों का बलिदान आज वो पल आया है कि जब 22 जनवरी को प्रांट प्रतिष्टा आयोध्याधाम में होगी भव्य राम मंदिर का निर्मान हुआ है और महारिशी वालमी की जिके भव्य एरपूर्ट का उद्गाटन हु संचालन हुआ है एक तरह से अध्यात्मक नगरी तो बनेगी आधुनिक भी होगी सुविधाओं से लैस होगी देश के हर कोने से कुछ ना कुछ आ रहा है कहीं तुर्पति बाला जी से लाको लड़ू बनकर आ रहे हैं तो कहीं सबसे बड़ा घेंटा बनके आ रहे हैं कहीं भव्य राम मंदर के निर्मान और प्रतान प्रतिश्टा के इस कारेक्रम के साथ जुड़ रहे हैं भारतियों के अंदर एक खुशी है देश और दुनिया भर में और मुझे लगता है इससे बड़ा उत्सा कपल क्या होगा पूरा देश जहां एक और पूजा और वहीं पर सब्सक्राइब को मनाएगा इससे पहले भी घरगर जाकर लोग अक्षत बांट रहे हैं बहुत सारे और कारेक्रम चल रहे हैं अपने घरों पर भगवान राम के अताका जंडे लह रहाए जा रहे हैं राम मैं भारत हो गया मैं कर दोजार 24 में तीन बार दिवालिया मनाए ज पूरे देश के लिए हर्ट पूरे देश के लिए बहुत बड़ा पर समाज के सभी वर्गों ने इसका बहुत स्वागत अभी नमदन भी किया है और हम भी चाहते हैं कि जब इतने वर्षों का लंबा इन्पजार खत्म हुआ और कोविड काल के समय जब दो सालों में लोगों का घर बन कर तयार नहीं हो पाता है उन्हीं दो सालों में करतव्य अपत निया संसद भवन भारत मंडबं यशो भूमी से लेकर अभव्य राम मंदर का निर्मान थी यह बढ़ते भारत के कदम है जब नए आयाम सापित हो र के अधित्य अलवन सोलर की सफलता यह भारत की गूंज भारत की उपलब्दियों की गूंज आज देश और दुनिया में इसलिए गूंज एक और होगी जो चारों तरफ सुनाई देगे और वो गूंज 22 तरीक को होगी जब गुंगान ली और यह आरती और तरह तरह के भजन देश के अलगला कोनों में राम भक्तों के रवारा गाय जाएंगे राम मैं बहुल होगा आनंदी कुछ राम मंदिर को मेले के इतना ही कहों यह राजनिती नहीं आस्ता का विश्य यह लड़ने के लिए नहीं चोड़ने का काम और राम जी का जीवन ही हम समके लिए और हम सब लोग मर्यादा पशोतम राम जी के जीवन से बहुत कुछ सीखें भी और राम राज्ये के लिए अपना योगदान भी देखें हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद